और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी 500 और 125 सीसी सेगमेंट की बाइक्स के बारे में, जो आपको 1 लाख On-ROAD में इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती हैं। और इन बाइक्स में आपको माइलेज भी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है और ये एक तरीके से आपके लिए लॉन्ग टर्म बाइक होने वाली है। तो आइए इन्फॉर्मेशन को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन पर आती है बजाज सी टी हंड्रेड। दोस्तों, अगर आपका बजट कम है और आपको कम बजट में एकदम बढ़िया वाली बाइक चाहिए जिसमें आपको अच्छा माइलेज मिल सके, तो बजाज की सी टी हंड्रेड आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। दोस्तों, इसका एक्स शोरूम प्राइस है फोर्टी फोर थाउजेंड और On-ROAD ये आपको फिफ्टी सिक्स थाउजेंड की अवेलेबल हो जाती है। इसमें आपको वन हंड्रेड टू सीसी का single cylinder air cooled engine देखने को मिलता है, जिसमें आपको एट बी एच पी की पावर और eight point three four newton metre का टॉर्क देखने को मिल जाता है और इसमें आपको number of gears four available होते हैं। दोस्तों, इसमें आपको फोर्टी सेवन एम एम का बोर देखने को मिलता है और फिफ्टी एट पॉइंट एट एम एम का स्ट्रोक इसमें आपको देखने को मिल जाता है। चैसी की बात करें तो इसमें आपको tubular double cradle frame chassis देखने को मिलती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको स्प्रिंग इन स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलता है। दोस्तों, इसमें आपको ट्यूबलेस टायर अवेलेबल नहीं होगा, इसमें आपको नॉर्मल ट्यूब टायर अवेलेबल होने वाला है, लेकिन इसमें आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। अब अगर बात करें इसके माइलेज की, तो इस बाइक से आप अराउंड एट्टी के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो और इस बाइक से आप इतना माइलेज आराम से गेन कर लोगे, क्योंकि पेट्रोल का प्राइस भी बढ़ चुका है। तो उस हिसाब से अगर आपको माइलेज वाली बाइक चाहिए तो बजाज की सी टी हंड्रेड आपके लिए बहुत ही बढ़िया होने वाली है। अब नंबर टू पर आती है हीरो एच एफ डीलक्स। दोस्तों, सेलिंग्स की बात करें तो ये बाइक हर महीने लाखों के स्लॉट्स में बिकती है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है फोर्टी नाइन थाउजेंड और On-ROAD ये आपको फिफ्टी सिक्स थाउजेंड में अवेलेबल हो जाती है। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको नाइन्टी सेवन सीसी का single cylinder air cooled engine देखने को मिलता है, जिसमें आपको eight point three six B H P की पावर और एट न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है और इसमें भी आपको number of gears four available हो जाते हैं। चैसी की बात करें तो उसमें आपको tubular double cradle frame chassis देखने को मिल जाती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन देखने को मिलता है। दोस्तों, टायर्स की बात करें तो सामने आपको दो पिछहत्तर अठारह का टायर देखने को मिलता है और पीछे भी आपको दो पिछहत्तर अठारह का टायर देखने को मिल जाता है, जो कि ट्यूबलेस में आपको अवेलेबल होता है। और इसमें आपको एलॉय और स्पोक व्हील दोनों का ही वेरिएंट अवेलेबल हो जाएगा, तो उसकी प्राइसिंग आप अपने नियर बाय शोरूम से कंफर्म कर सकते हो। अब अगर बात करें इसके माइलेज की तो इस बाइक से आप अराउंड सेवेंटी फाइव के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो। तो ये तो थी हीरो की एच एफ डीलक्स। नंबर थ्री पर आती है होंडा शाइन। दोस्तों, ये जो बाइक है ना बहुत ही बढ़िया बाइक, मतलब अगर आपको एक पावर चाहिए और एक सौ पच्चीस सीसी में बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस चाहिए तो आपको इस बाइक की तरफ जाना चाहिए। इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है सेवेंटी सिक्स थाउजेंड और On-ROAD ये आपको एटी नाइन थाउजेंड की अवेलेबल हो जाती है। इसके इंजन को देखा जाए तो इसमें आपको वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder air cooled engine देखने को मिलता है, जिसमें आपको टेन पॉइंट सेवन फोर bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क अवेलेबल हो जाता है और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर्स 5 अवेलेबल होते हैं। इसके चैसी की बात करें तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चैसी देखने को मिलती है, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको हाइड्रोलिक ट्विन सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसके टायर की बात करें तो सामने आपको 100 सेक्शन 80 का टायर मिलता है 18 इंच का, और पीछे भी आपको 80 सेक्शन 100 का टायर देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इस बाइक में आपको थ्री इयर्स की स्टैंडर्ड वारंटी भी देखने को मिल जाती है। अब अगर बात करें इसके माइलेज की तो मेरे पास भी होंडा शाइन है, तो उस बाइक से मैं अराउंड 45 टू 50 के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर लेता हूँ। और अगर आप अच्छे से राइड करोगे, अच्छे से मेंटेनेंस रखोगे तो आप आराम से 55 के एम पी एल तक का माइलेज भी इस बाइक से गेन कर सकते हो। नंबर फोर पर आती है बजाज पल्सर 125 नियॉन। अब दोस्तों ये उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया बाइक है जिनको थोड़ा बहुत लुक्स चाहिए और जिनके लिए पावर थोड़ी बहुत मैटर करती है। तो अगर आपका बजट है और आपको एक परफॉर्मेंस वाली बाइक चाहिए तो फिर बजाज पल्सर 125 नियॉन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाली है। यहाँ पर बात करें दोस्तों इसकी प्राइसिंग की तो इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है 82,000 और ON-ROAD ये आपको 98,000 की अवेलेबल हो जाती है। यहाँ पर बात करें इसके इंजन की तो 124 सीसी का single cylinder air cooled engine इसमें आपको मिलता है, जिसमें आपको 12 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर्स 5 अवेलेबल हो जाते हैं। बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करूँ, सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलता है, ऊपर आपको पायलट लैंप्स मिलते हैं और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट अवेलेबल हो जाती है और इसमें आपको नॉर्मल डिसेंट बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। बाइक के चेसी की बात करें तो उसमें आपको single down tube frame chassis देखने को मिलती है, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलता है, पीछे आपको twin gas shock absorber suspension मिलता है और इसमें आपको सामने 80 सेक्शन 100 का टायर मिलता है और पीछे आपको 100 सेक्शन 90 का टायर देखने को मिलता है, जो कि आपको ट्यूबलेस में अवेलेबल हो जाता है। अब अगर बात करें इसके माइलेज की तो इस बाइक से आप अराउंड 50 के एम पी एल तक का माइलेज आराम से गेन कर सकते हो। तो ये तो थी बजाज पल्सर 125 नियॉन। नंबर फाइव पर आती है हीरो पैशन प्रो। दोस्तों ये बाइक भी दिखने में बहुत ही बढ़िया लगती है। इसके जो एक्सटेंशन है मतलब टैंक के जो काउल्स हैं वो बाइक को बहुत ही स्पोर्टी लुक देते हैं। यहाँ पर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो ये आपको 80,000 में ON-ROAD इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलता है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और नॉर्मल डिसेंट बल्ब इंडिकेटर इस बाइक में आपको अवेलेबल होते हैं। 113 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन इसमें आपको देखने को मिलता है जो कि बी एस सिक्स कंप्लाइन है और इसमें आपको 9.15 bhp की पावर और 9.89 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है और नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 4 अवेलेबल होते हैं। चेसी की बात करें तो इसमें आपको डायमंड फ्रेम चेसी देखने को मिलती है, सामने आपको कन्वेंशनल फोक सस्पेंशन मिलते हैं, पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। अब अगर दोस्तों बात करें इस बाइक की माइलेज की तो इसमें आपको 70 के एम पी एल तक का माइलेज देखने को मिल जाता है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। और आपको यहाँ पर मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा तो जाओ मुझे वहाँ जाके फॉलो करो और अगर आपको वहाँ कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.